आज के इस आधुनिक युग में धन की बचत करना काफ़ी कठिन है। बहुत से लोग पैसों की सेविंग करने के मामले में बहुत ही माहिर होते हैं, जबकि कुछ लोगों की आय बहुत ही अच्छी होती है, परंतु बचत के नाम पर उनके पास कुछ नहीं होता। अधिकांश लोग धन की बचत करने के लिए अलग अलग तरीके अपनाते हैं। वर्तमान समय में बचत के लिए सरकारी, गैर सरकारी बैंकों तथा डाकघर द्वारा आरडी और एफडी आदि अनेक प्रकार की सुविधाएँ दे रही है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएँगे FD क्या होता है, आप इसमें पैसे कितना लगा सकते हैं, आपको इसमें कितना ब्याज मिलता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। FD का फुल फॉर्म Fixed Deposit होता है। FD को हिंदी में सावधि जमा कहते हैं। FD अर्थात Fixed Deposit के अंतर्गत निवेशकों द्वारा निवेश किए गए धन को एक निश्चित अवधि तक छोड़ना होता है। FD लेने का मुख्य उद्देश्य किसी विशेष परिस्थिति से निपटने के लिए बचत करना होता है। FD क्या होता है? Fixed Deposit अर्थात FD सेविंग करने का एक अत्यधिक सुरक्षित और सरल तरीका है। FD अकाउंट लेने पर निवेशकों को सबसे बड़ा लाभ यह है कि इसमें निवेश करने से पहले ही आपको इस बात की जानकारी मिल जाती है कि मैच्योरिटी पर आपको कितना लाभ प्राप्त होगा। इन्वेस्टर्स द्वारा जमा धनराशि पर उन्हें पहले से निर्धारित दर से ब्याज मिलता है। किसी भी प्रकार की स्थिति में उन्हें निर्धारित धनराशि से कम धन नहीं मिलता है और न ही अधिक मिलता है। किसी भी बैंक या पोस्ट ऑफिस के माध्यम से Fixed Deposit में जमा धनराशि को एक निश्चित समय अवधि से पहले नहीं निकाला जा सकता। यदि कोई निवेशक किसी विशेष परिस्थिति में इस पैसे को निकालना चाहता है तो उन्हें इसके लिए संबंधित बैंक या डाकघर में पहले से सूचना देनी पड़ती है। हालांकि इसके लिए निवेशक को जुर्माना भी देना पड़ता है। Fixed Deposit की न्यूनतम अवधि छः माह और अधिकतम समय अवधि दस वर्ष तक होती है। यदि हम FD पर मिलने वाले ब्याज दर की बात करें तो इसमें सिंपल सेविंग अकाउंट और करंट अकाउंट की अपेक्षा अधिक ब्याज मिलता है। कुछ समय पहले Fixed Deposit amount पर निवेशकों को लगभग पंद्रह प्रतिशत ब्याज मिलता था, लेकिन वर्तमान समय में FD में इंटरेस्ट रेट घटकर सात से नौ परसेंट हो गया है। FD अकाउंट पर ब्याज दर कम होने का मुख्य कारण यह है कि जब किसी भी देश के केंद्रीय बैंक द्वारा प्रतिवर्ष इन्फ्लेशन एडजस्टमेंट किया जाता है तो मुद्रा की कीमत में कमी आ जाती है। निरंतर महंगाई बढ़ने से लगभग सभी देशों की मुद्राओं में लगातार कमी होती जा रही है, जिसके कारण लोगों के बैंक अकाउंट में जमा धनराशि पर सेंट्रल बैंक द्वारा कटौती की जाती है, अर्थात ब्याज दर कम हो जाती है। FD अकाउंट के लाभ। FD के माध्यम से धन का निवेश करने का सबसे सुरक्षित तरीका है, जिस पर मार्केट के उतार चढ़ाव का कोई असर नहीं होता। Fixed Deposit में निवेशकों द्वारा जमा की गई धनराशि पर ब्याज दर अन्य खातों की अपेक्षा अधिक मिलती है। FD में पाँच वर्ष के लिए जमा पैसे करने पर निवेशकों को इनकम टैक्स में छूट मिलने के साथ ही इसमें जमा मूलधन और मिलने वाले ब्याज पर कोई टैक्स नहीं देना होता। इन्वेस्टर्स को तत्काल धन की आवश्यकता पड़ने पर वह अपने FD अकाउंट से लोन ले सकते हैं और अपनी सहूलियत के अनुसार धन की वापसी कर सकते हैं। यदि आप अपने धन राशि को FD अकाउंट में जमा करना चाहते हैं तो आप इसके लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से FD अकाउंट ओपन कर सकते हैं। ऑफलाइन प्रोसेस के अंतर्गत आपको अपने नज़दीकी बैंक या पोस्ट ऑफिस में जाना होगा। सभी प्रकार की जानकारी प्राप्त करने के पश्चात आपको एक फॉर्म भरने के साथ ही FD की जाने वाली धनराशि या चेक देना होगा। इसके अलावा आप इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से आप घर बैठे ऑनलाइन FD अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने आपको FD से जुड़ी सारी जानकारी दी है। आपको इस वीडियो से कुछ भी जानने को मिला हो, कुछ भी सीखने को मिला हो, वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें।